मैं एक ग्राम का अल्फा पतिशत लूँगा मतब अल्फा बटा 100 ये इतना ग्राम ह्टू ओटू है अल्फा बटा 100 ग्राम हमारे पास ह्टू ओटू है तो यहां से ह्टू ओटू के मोलों की संख्या ह्टू ओटू के मोलों की संख्या बराबर अल्फा बटा 100 ग्राम है इसको मैं 34 से डिवाइड कर दूँगा मतब अल्फा बटा 3400 ये मोलों की संख्या आपने ग्याद करी ह्टू ओटू के मोलों की संख्या बराबर अल्फा बटा 3400 अल्फा बटा 3400 अब बात आगे बढ़ती है ये मोलो की संख्या है आज मैं पहली बार आपको ग्राम तुलियांकी का इस्तमाल करना बता रहा हूँ तो बिल्कुल ध्यान कुरुवक मेरी बात को सुनिएगा ये अभीक्रिया KMNO4 और H2O2 के बीच में हो रही है अमलिय माध्यम के अंदर प्रश्ण में आपको बिल्कुल दे रखा है कि अमलिय माध्यम में अभीक्रिया होती है KMNO4 मतलब जो MNO4 नेगेटिव है वह MNO4 नेगेटिव H2O2 के साथ अभीक्रिया करता है और MN2 पॉजिटिव और O2 का निर्मान होता MNO4 नेगेटिव प्लस H2O2 देता है MN2 पॉजिटिव प्लस O2 यह हमारी अभीक्रिया है मतलब एक धाचा गत अभीक्रिया है मैंने इसको संतुलित नहीं किया है यह मेरी धाचा गत अभीक्रिया है अभी यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो H2O2 है वह ओटू में परिवर्टिट हो के है तो इसका मतलब यह हुआ कि H2O2 का जो एक मोल है वह ह2O2 का एक मोल दो इलेक्ट्रॉन का लॉस करता है H2O2 का जो एक मोल है वहाद दो electron का loss करता है मतलब यहाँ पर मैंने लिख दिया loss of loss of two electrons तो यहाँ पर H2O2 के मोलो की संख्या बराबर alpha बटा 34 है अब अगर मैं ग्राम तुलियांग की पूछूँ आप से के H2O2 के ग्राम तुलियांग की कितने होंगे यह आपने जो यह निकाले हैं यह मोलो की संख्या है H2O2 के मोलो की संख्या आपने कहा alpha बटा 34 तो अब मैं ग्राम तुलियांग की निकाल रहा हूँ ग्राम तुलियांग की मतलब gram equivalence H2O2 के ग्राम तुलियांग की H2O2 के ग्राम तुलियांग की के ग्राम तुलियांग की बराबर ह2 ओटू के ग्राम तुलियांग की बराबर अब ह2 ओटू के हमारे को ग्राम तुलियांग की ग्याद करना है तो ह2 ओटू के ग्राम तुलियांग की ग्याद करने के लिए मैं क्या करूंगा ग्राम तुलियांग की बराबर होता है molों की संख्या है mol into n factor और h2o2 का ये जो अभिक्रिया है आपके सामने लिखी गई है इस अभिक्रिया के अंदर h2o2 का 1 mol 2 electron का loss कर रहा है h2o2 का 1 mol 2 electron का loss कर रहा है अर्थाथ उसका जो n factor हो जाएगा यहाँ पर अगर आप देखेंगे h2o2 का जो n factor आपको मिलेगा that is equal to 2 the n factor of h2o2 it is equal to 2 तो यहाँ पर ये molों की संख्या है gram तुल्यांकी तक जाने के लिए मैं 2 से गुणा करूँगा मतब अलफा बटा 34 into 2 कर दिया है मैंने तो यह हो जाएगा अलफा बटा 1700 अलफा बटा 1700 ये क्या है ये हमारे gram तुल्यांकी है तो अब यहाँ पर ये आपने h2o2 के gram तुल्यांकी जाद करें h2o2 के जो gram तुल्यांकी है वो अलफा बटा 1700 है अब यहाँ पर gram तुल्यांकी का क्या concept कहता है law of equivalence ये कहता है कि oxidizing जो oxidizing agent होता है जो oxy कारक होता है वो oxy कारक के gram तुल्यांकी बड़ाबर अप चायक के gram तुल्यांकी ये concept काम करता है concept क्या है gram equivalence of oxidizing agent gram equivalent of oxidizing agent oxidizing agent must be equal to the gram equivalent of reducing agent right इसको हिंदी में अगर आप लिखेंगे तो ये हो जाएगा gram तुल्यांकी अक्सी कारक के अक्सी कारक के gram तुल्यांकी बड़ाबर अप चायक के ग्राम तुल्यांकी राइट तो यहाँ पर हमारा जो अक्सी कारक है ये जो अक्सी कारक है हमारा वो अक्सी कारक है KmnO4 अक्सी कारक है हमारा KmnO4 KmnO4 के जो ग्राम तुल्यांकी है वह h2o2 के ग्राम तुल्यांकी के बड़ाबर होंगे h2o2 के जो ग्राम तुल्यांकी है वो है अल्फा बटा सतरा सो अप चायक अप चायक मत बहुत यह है अलफा बटा सतरा सो राइट मतलब ग्राम तुलियांग की के में नोफोर के इतनी होंगे के में नोफोर के ग्राम तुलियांग की के में नोफोर के ग्राम तुलियांग की बरावर अलफा बटा सतरा सो राइट यह के में नोफोर के ग्राम तुलियांग की आपने अलफा बटा सतरा सो, राइट, अब यहाँ पर आपको प्रश्ण में ये दे रखा था, प्रश्ण में आपको ये दे रखा था कि अलफा मिलिलीटर केमेनोफोर की आवशक्ता होती है, ये आपने केमेनोफोर के ग्राम तुलियंकी पता कर लिए, राइट, अलफा बटा सतरा स तो सारे बच्चे इस बात को ध्यान में रखेगा कि ग्राम तुलियंकी बराबर होता है नॉर्मलता जैसे अपन क्या बोलते हैं नॉर्मेलिटी is equal to नॉर्मलता, capital N, capital N, नॉर्मलता बराबर यह direct gram tuliyanki काई formula बता जेता हूँ, gram tuliyanki is equal to gram tuliyanki बराबर, normal था N into विलयन का आयतन, विलयन का आयतन, लीटर में, यह जो आयतन है, यह लीटर में लेना होगा यह बहुत ही important सूत्र है, सारे बच्चे इसको धियान में रखेगा, gram tuliyanki बराबर, gram tuliyanki बराबर, यह आपका एक important